Hello friends, my name is Zabardasti Juice Presky. Today I'll teach you how to make Russian coffee. वैसे मेरे पापा बठिंडे तो हैं ते माँ रोपड़ तो हैं।
तो इसे बनाने के लिए हम यूज करेंगे दूध, coffee, जरा सा पानी और ये भली आपको आइसक्रीम का डब्बा लगे पर यह है मेरी माँ के दिए हुए संस्कार। इसके अंदर मैंने चीनी डाल दी।
तो सबसे पहले हम दूध लेंगे, इसे हमने उबाल लेना है।
अब हम एक मग के अंदर 2 चम्मच भर के coffee के डालेंगे, साथ में ही 3 चम्मच चीनी के डाल देंगे ताकि आपकी सुस्त चाइनीज आंखों में अमलियों जैसा जोश आ जाए और आप कैम हो जाएं। अब हम इसके अंदर 30 ml पानी डालेंगे, अगर आप चाहें तो Rum भी डाल सकते हैं। इस coffee को पी के आपके सारे प्रेशर दूर हो जाएंगे, नेगेटिविटी फ्लश हो जाएगी और पॉजिटिविटी दिमाग के अंदर आएगी। आपने इस मिक्स को 1.5-2 साल तक ऐसे ही फेंटना है जब तक कि आपका मोटा नहीं उतर जाता और दूसरा इसका रंग बिल्कुल गीली तूड़ी जैसा नहीं हो जाता। अब गर्म दूध के अंदर ये यंत्र डाल के हमने इसे झाग बना लेनी है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इसको फ्रॉथर बोलते हैं। अब इसके ऊपर अच्छे से झाग आ जाएगी जिसको हम अच्छे से नितार लेंगे दूसरे बर्तन के अंदर और अब तक आपको एहसास हो जाएगा इसका स्यापा करने से अच्छा तो आप चाय ही बना लेते। इसलिए फूड ब्लॉगर्स और नेताओं के झांसे में कभी नहीं आने का। अब हम स्पून फुल ऑफ डॉलप्स को कप्स के अंदर डाल देंगे। जितना टाइम आपको इस coffee को बनाने में लगेगा उतने टाइम में आप चाय नाश्ता करके हल्के होके लंच के सपने भी देखने लग जाएंगे। इसलिए ऐसी रेसिपी सर्दियों में साल में 1-2 बार ही बनाई जाती हैं। अब इसके अंदर 1 पिंच सिनेमन ऐड करने के बाद इसके अंदर हम दूध ऐड कर देंगे। इसके बाद जो दूध बच जाए उसका तूतक तूतक तूतियाँ बोल के दही जमा लो। मिल्क ऐड करने के बाद आपकी cappuccino तैयार हो जाएगी। इस स्टेज पर आप इसे कंज्यूम कर सकते हैं। अगर आपके हौसले अभी बुलंद हैं तो आप रेसिपी को कैरी ऑन कर सकते हैं। अब बस हमने फ्रॉथ को coffee के ऊपर पोर कर देना है। फ्रॉथ ऐड करने के बाद आप इसके ऊपर coffee ड्रॉप डाल दीजिए या फिर कोको पाउडर स्प्रिंकल कर दीजिए। अब हमारी झाग वाली Surf Excel cappuccino ready है। सो फ्रेंड्स, अब आप इसे पी सकते हैं, लेकिन अपनी ਨਾਸਾਂ ਨਹੀਂ ਲਬੇੜਨੀਆਂ, ਨਾਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਾਹ ਨਹੀਂ ਪੀਣੀ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਨਾਸਾਂ ਸਾੜਦੇ ਫਿਰੋਗੇ। And thank you so much for following Sukhi Pyar di Pukhi.